मुंबई इंडियन्स आईपियल की सबसे सफल टीम है मुंबई ने रोहिश सर्मा की कप्तानी में पांच बार आईपियल का खिताब जीता है लेकिन पिछले सीजन मुंबई की टीम अच्छा प्रदशन नहीं कर पाई थी मुंबई के लिए हर्दिक पांडिया और किरन पॉलाड ने लंबे समय तक टीम के लिए अच्छा प्रदशन किया है लेकिन अब ये दोनों ही मुंबई के साथ नहीं है इस पर भारत के पूरू इस्पीनर हर्बजन सिंग ने बड़ा बयान दिया है साल 2012 में मुंबई नियंस की कप्तानी करने वाले पूरू अफिस पीनर ने कहा है कि मुंबई तभी सफल होगी यदि टीम डेबिड वहीं काम कर पाते हैं जो किरन पॉराड करते आए हैं और केमरोन गिरिन वहीं काम कर पाते हैं जो हार्दिक पांडिया ने किया था उन दोनों में छमता है लेकिन IPL ऐसा टूनामेंट है जिसमें यदि आप पहले दिन से चलना सुरू कर देते हैं तो आपका सत्र अच्छा होगा यदि आप नहीं चल पाते हैं तो आपको अपनी लाय पाने के लिए संगर्स करना पड़ता है तो आपके लिए मुश्किले बढ़ जाती है पूर्व आपिस पीनर ने कहा है कि मुंबई के लिए अपना IPL अभियान मजबूती से सुरू करना कितना जरूरी है IPL 2022 में मुंबई इन्यांस के बल्लेबाज कमाल का खेल नहीं दिखा पाये थे इसी वज़े से मुंबई इन्यांस पॉइंस टेबल में आखरी अस्तान पर रही इस बार मुंबई इन्यांस ने केमरोन ग्रिन पर मोटी रकम खच कर अपने साथ जोड़ा है वह सांदर ले में नज़रा रहे हैं और अच्छा प्रदशन करने के लिए बेताब होंगे मुंबई की टीम में कई नए चेहरे भी सामिल है ऐसे में उनके निगाहें छटा आईपेल खिताब जितने पर होगी